भाश्पा सरकार के प्रस्तावित ब्रॉडकास बिल पर प्रियंका गांधी वाडरा ने करारा प्रहार किया है और एक तरह से कहा जा सकता है कि इस ब्रॉडकास बिल पर ये अब तक का सबसे पड़ा बयान है प्रियंका गांधी वाडरा बाकाइदा महात्मा गांधी और देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित नहरू का इस्तवाल करती हैं अपनी बात रखने के लिए क्या कहती है प्रियंका गांधी वाडरा सबसे पहले महात्मा गांधी के एक बयान का जिक्र जो उन्होंने 1922 में यंग इंडिया में लिखा था महात्मा गानी ने लिखा था हमें सबसे पहले स्वतंत्र अभिवक्ति और संगठन के अधिकार को हासिल करना चाहिए और इन अधिकारों की रक्षा जान देकर भी करनी चाहिए और इसके बाद प्रियंका जिक्र करती है 1940 को पंडित नहरू के बयान का पंडित नहरू ने मार्च 1940 में क्या कहा था प्रेस की आजादी का मतलब ये नहीं होता कि जो चीजें हम छपी हुई देखना चाहें सिर्फ उसी की अनुमती दें इस तरह की आजादी से तो कोई अत्याचारी भी सहमत हो जाएगा नागरिक स्वतंत्रताओं और प्रेस की आजादी का मतलब है कि हम जो चीज न चाहें उनकी भी आनुमती दें और अपनी आलोशना बरदाश्त करें अपनी आलोशना बरदाश्त करें प्रियंका गांधी वाडरा ने अपने बयान में क्या कहा है आपके स्क्रीन्स पर ये दो उधारण ये बताते हैं कि हमारे नागरिकों को मिली अभिव्यक्ती और प्रेस की स्वतंत्रता यूही नहीं मिली है इसके लिए वर्षों तक लाखों लोगों ने लड़ाई लड़ी है नागरिक स्वतंत्रता और प्रेस की आजादी हमारे शहीदों और स्वतंत्रता सेनानियों की महान विरासत है आजाद भारत के इतिहास में कभी कोई सरकार नागरिकों को मिली स्वतंत्रता को कुचलने के बारे में सोच भी नहीं सकती थी आज एक तरफ सत्ता के जोर से पूरी मीडिया को सरकारी भूंपू बना दिया गया है दूसरी तरफ भाशबा सरकार ब्रॉडकास बिल लाकर डिजिटल मीडिया, सोचिल मीडिया, OTT प्लाटफॉर्म और यहां तक की निजी हैसियत में लिखने बोलने वालों की जुबान पर ताला लगानी की तैयारी कर रही है यह पूरी तरह से अस्विकार है, देश ऐसी हरकतों को बरदाश्ट नहीं करेगा प्रियंका के तल्ख तेवर, नगर बड़ा सवाल यह आखिर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, भाशपा की यह क्या सोच है, क्या यह एक डिजिटल बुल्डोजर है वो नहीं चाहते कि तू खबर की तहे तक पहुंच, क्योंकि खबरों की इन्ही गहराईयों में छिपा है, राजनीती का असली खेल, न्यूस यफ्ट, खबर की गहराईयों को टटूलता भारती जहनता पार्टी को बुल्डोजर शब्से बेताशा महबत है, बुल्डोजर जो की कानून के खिलाफ है, मगर हर चीज़ को ये लोग बुल्डोज करना चाहते हैं, और अब लेकर आ रहे हैं एक ब्रॉडकास बिल, जिसके जरिये सत्ता से सवाल पूछने वाले पत् 30 सीड दूर इसलिए हैं बहुमत से, क्योंकि चंदर पत्रकारों ने सत्ता से सवाल किये थे, देश की जनता को असलियत बताई थी, और अब वो एक ब्रॉडकास बिल लाना चाहती है, जिसके जरिये सत्ता से सवाल पूछने वाले पत्रकारों को बुल्डोज किया जाएगा ये बिल बहुत खतरना के दोस्तों, और अपने आप में किसी डिजिटल बुल्डोजर से कम नहीं है, मैं आपको समझाओंगा, सबसे बड़ी बात, राजनीतिक दल, यानि घैर भाशपा दल जो हैं, वो इसका विरोध कर रहे हैं, चाहे टी-म-सी हो, आम आदमी पार्टी ह या कॉंग्रिस, मगर भारतिय जनता पार्टी मोधी 3.0 के तहत ये ब्राटकास बिल लाना चाहती है, आज मैं आपको बतलाओंगा दोस्तों, कि आम इनसान के लिए कितना खतरनाक है, हर वो व्यक्ति जो आज की तारीक में सोशिल मीडिया, चाहे फेस्बुक, ट्विटर, यूट्यूब पर अपनी राय रखना चाहता है, सब के लिए कितनी मुश्किल पेश आने वाली है, मुश्किल सिर्व अभिसार, शर्मा, धुरुवराठी, रवीश, कुमार, अजीत, अंजुन, पुर्ने, प्रसून, वाचपे के लिए नहीं, मुश्किल हर उस इनसान के ल कुछ देर बाद मैं सवाल रखूंगा अपार गुपता के सामने, अपार गुपता कौन है दोस्तों, वो शक्स जिन्होंने इंटरनेट पर आजादी के लिए मानू एक मुहिम छेड़ रखी है, उनके लेखों ने अकसर एक बहुत बड़ा असर किया है, उनसे मैं बात करू चुपके चुपके लाना चाहती है, वो कितना खतरदाग है, सबसे बड़ी बात, हर बिल में कुछ स्टेक होल्डर्स होतने हैं, अगर आप बिल ला रहे हैं, तो उसका असर किन लोगों पर पड़ेगा, आज की तारीक में ब्रॉडकास्ट बिल के सबसे बड़े स्टेक होल कौन है, डिजिटल मीडिया पर अपनी बात रखने वाले पत्रकार, यानि की अभिसार, शर्मा, रवीश, धुरुवराठी, अजीत अंजुम, पुर्न प्रसून बाचपई, मगर क्या आप जानते हैं, इस सरकार ने हमसे बिलकुर मंत्रणा नहीं की, सबसे शॉकिंग बात उसने बहुत ही गुप्त तरीके से बिल का ड्राफ्ट सरकिलेट किया है, चंद लोगों में, और उन चंद लोगों को कहा है, कि ये बिल का जो ड्राफ्ट है, लीक नहीं होना चाहिए, जनता तक नहीं पहुँचना चाहिए, कितनी शॉकिंग बात है ना, जिन लोगों के ल ला रहे हैं आप उनसे भी मंतरणा नहीं करना चाहते हैं चोर दर्वाजे से आप एक बिल लाना चाहते हैं चोरी चोरी चुपके चुपके आप एक बिल लाना चाहते हैं मगर जिनकी लिए ला रहे हैं उनसे बाचीत ही नहीं कर रहे हैं चंद लोगों को भेज रहे हैं और मै आपको बतलाने चाहता हूं इस पर हिंदुस्तान टाइम्स की खबर क्या कहती है अंग्रेजी में है और मैं फिसका हिंदी में आनवाद करूंगा खबर क्या कहती है for the second draft stakeholders were instructed to collect their individual copies of the second draft and give an undertaking that they would not share the draft further each copy given to stakeholders is unique as it bears a watermark across each page that identifies the stakeholder through a number so that the ministry of information and broadcasting can trace leaks यहां तक ही जिलों को यह bill दिया गया है उनको भी कहा गया है कि भाई आप यह जो draft है किसी और को नहीं देंगे क्योंकि हर बिल पर हमने एक unique identity number डाला हुआ है जैसी आप इसे leak करेंगे हमें पतर चल जाएगा कि यह bill लीक कौन कर रहा है मगर मैं भारती जन्ता पार्टी से एक सवाल पूछना चाता हूँ सरकार से एक सवाल पूछना चाता हूँ सूचना और प्रसारन मंतराले से एक सवाल पूछना चाता हूँ अगर आपके दिल में चोर नहीं है तो ये काम चोरी-चोरी चुपके-चुपके क्यों हो रहा है आखिर क्यों इस बिल को चोरी-चोरी चुपके-चुपके कुछ लोगों तक पहुँचाया जाता है और फिर उनको भी धंकाया जाता है कि अगर तुमने लीक कर दिया तो तुम्हारी खेर नहीं सहिमियत देखिए दोस्तों सोच देखिए हर चीज में ये सरकार सिर्फ और सिर्फ कंट्रोल लगाना चाती है क्या आप जानते इस बिल के अंदर क्या प्राबधान है इस बिल के वजूद में आने के बाद लिन्स राइटस अक्तिविस शेडूल कासे शेडूल ट्राइब आ以及 ना इयुनाणầाम लूग होंगे और यह जो Techn । मेरी हर पूर्ट को देखेंगे और तभीयो रिपूरि यूट्यूब या फिस्टारव्बॉक पर जाएक सोच देखिए दोस्तों किस कदर कंट्रोल करना चाहते हैं मैं आप से एक सवाल पूछना चाहता हूँ मैं दिन में दो से तीन शोज अपने यूट्यूब और फेस्वुक प्लाटफॉर्म पर डालता हूँ आपको क्या लगता है मैं एक समिती बनाऊंगा उनको अलग से पैसे दूँगा वो समिती अपने सुविधान उसार अपने समय के मताबिक उसे देखेगी और तब जाकर मैं उसे ओनेयर करूँगा यानि कि मुझे इतनी पेचीद्गियों में फसा दिया जाए कि एक हफ़ते में बमुश्किल मेरे दो से तीन शोजाएं उससे ज़्यादा नहीं इस वक्त मैं दिन में तीन कारकरम करता हूँ कम से कम तीन कारकरम अगर ये समिती बनाने के लिए मैं बात हो जाऊंगा मुझ पर जबरदस्ती होगी तो आप बताईए दोस्तों क्या मैं दिन में ये तीन शोज कर सकता हूँ और उसके लावा एक खत्रा जो लगातार बना रहेगा कि मुझ पर पैनल्टी लगाई जा सकती है मुझे गिरफतार किया जा सकता है मुझ पर फाइन लगाया जा सकता है यही नहीं जिस कैमरे के जरिये इस वक्त मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ सरकारी कोई भी अधिकारी आकर उसे जब्त करके ले जा सकता है मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा दोस्तों जब न्यूज क्लिक पर रेड पड़ी थी तब मेरे घर दिल्ली पुलीस आई थी ये लोग मेरे दो फोन्स और मेरा लाप्टॉप ले गए थे आज तक वापिस नहीं किया दोस्तों मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कि प्रबीर पुरकायस जो की न्यूज क्लिक के मालिक है जिने आतंकवाद की धाराओं में जेल में बंद कर दिया गया था उन्हीं भी बेल मिल गई है मगर आज तक दिल्ली पुलीस जो हमारे फोन्स जब्त कर गई थी जो हमारे लैप्टॉप जब्त कर गई थी आज तक उन्होंने वापिस नहीं किया है इस कारत क्या हुआ कोई भी सरकारी अधिकारी आएगा और मेरे कैमरे, मेरे फोन्स, मेरे लैप्टॉप उठा कर ले जाएगा अगर उन्हें मेरा कोई कारकरम पसंद नहीं आया और ये मत सोचिये, ये गाज सिर्फ मुझ पर गिरने वाली है ये गाज हर उस इंसान पर गिर सकती है जो सोशल मीडिया पर, यूट्यूब, पेस्बुक पर अपनी बात रखना चाहता है हाथ कंगन को आर्सी किया आपके सामने कौन है डिजिटल नीज ब्रॉडकास्टर देखिए, इसकी परिभाषा क्या है डिजिटल नीज ब्रॉडकास्टर और पॉबिशर अवफ न्यूज और अफेर्स कॉंटेंट मीन्स any person who broadcasts news and current affairs programs through an online paper, news portal, website, social media intermediary or other similar medium as a part of systematic business, professional or commercial activity but excluding replica e-papers. आप में से कई लोग होंगे दोस्तों जिनके अपने YouTube channel होंगे और आप में से कई लोग अपनी बात उन YouTube channels के जरीए या Facebook pages के जरीए रखते हैं आप में से कई लोग पत्रकार भी नहीं हैं मगर आपकी कोशिश रहती है कि उन YouTube channels के जरीए आप अपनी बात रखें आप जो पत्रकार नहीं हैं आप भी अब Digital News Broadcasters माने जाएंगे पर, Twitter यानी X पर, Facebook पर, Instagram पर अपनी बात रखना चाहता है सरकार इतने अंकुश लाना चाहती है आप इनसान पर और सत्ता से सवाल पूछने वाले पत्रकारों पर मगर हां इनके पालतु पत्रकारों पर कोई अंकुश नहीं है ये लोग दंगा भड़का सकते हैं, जूट बोल सकते हैं, फरजी खबर चला सकते हैं मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि News Channels के कई पत्रकारों पर NBDSA ने फाइन लगाया है उनके कारकरम हटाए भी हैं, क्योंकि ये लोग लगातार जूटे कारकरम चलाते हैं दोस्तों हाँ कंगन को RC क्या दोस्तों, काईदे से इन कारकरमों के लिए इन चैनल्स को बंद कर दिया जाना चाहिए था मगर देखिए, इन्होंने अलग-अलग समय पर किस तरह के कारकरम चलाए और ये कारकरम इसलिए चल पाए क्योंकि इससे भारतिये जनता पार्टी की राजनीती को मदद मिलती है और मैं आपको बताता हूँ किस तरह के कारकरम, ये देखिए ये आदमी जो पाटशाला चलाता है, फेक निउस चला रहा है बुल्डोजर से जाकिर कैसे बचा हिंदू अम्मा कैसे लटके जूटी खबर, मुद्दा था अलवर का बुल्डोजर यहाँ पर ये व्यक्ति है कह रहा है कि अलवर में जो बुल्डोजर चला वो बुल्डोजर से हिंदू का घर तबाह हो गया, मगर मुसल्मान के घर को कुछ नहीं हुआ सरसर जूट, फिर ये देखिए बताना होगा नाम भड़के भाईजान भड़काओ कारक्रमों के तेवर देखिए दोस्तों, जो Zee News में प्रसारित हो रहे हैं फिर देखिए, मुकेक शंबानी का News Channel और ये जो पत्रकार है जिसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इस पर दंगा भड़कानी को लेकर केस भी दर्ज है इसने अलवर बुल्डोजर पर जूट कहा था इसका एक और कारक्रम आपके स्क्रीन्स पर हिंदू आबादी घटेगी अराजकता बढ़ेगी और फिर माननिय तिहार रिटर्न पत्रकार क्या अब मुस्लिम इलाकों में हिंदू तियोहारों पर रोक होगी तमाम कारक्रमों के भड़काव तेवर देखिए दोस्तों इन पर कोई लगाम नहीं लगती है इनके घर पर कोई सरकारी अधिकारी नहीं पहुँचेगा इनके equipment को कोई जब्त नहीं करेगा इनके news channels पर पाबंदी नहीं लगाई जाएगी सारी कोशश अभिसार, ध्रोव, रवीश, अजीत, पुनिप्रसून वाजपएपर और एक और शो दिखिए इस व्यक्ती ने करीब 15 किसम के जिहाद पर शो किया था आप जानते हैं इत्फाकन ये वो पत्रकार है जिसने आज से कई सालों पहले एक टीचर को वैश्याओं की सरगना बता दिया था जूटी खबर, फेक निउस एक महीने तक इसका news channel बन रहा था और आज की तारीक में ये आज तक में रात को प्राइम टाइम करता है और जो बार-बार में तिहार शब्त का इस्तमाल करता हूँ आप जानते हैं एक वीडियो आया था जिसमें ये व्यक्ती कथित तोर पर वसूली कर रहा था इस तरह के नगीने इस तरह के नमूने आज की तारीक में गोदी मीडिया में प्राइम टाइम पत्रकार हैं क्या सरकार इन पर अंकुष लगाती है क्या सरकार इन पर कोई कारवाई करती है आपकी दबिश सिर्फ सत्ता से सवाल पूछने वाले पत्रकारों पर क्यूं जो जनता की आवाज उठाते हैं जनता के मुद्देब उठाते हैं सबसे बड़ी बात जो सत्ता में है सवाल उससे होगा जो ताकतवर है सवाल उससे होगा मैं आपको बतलाना चाहता हूँ कि Broadcast Bill के जरीए BJP सरकार के पास किस कदर ताकत आने वाली है सबसे पहले यह जो draft circulate हुआ है दोस्तों इसमें कहा गया है कि एक officer आके मेरे घर में घुश सकता है और inspection कर सकता है क्या लिखा हुआ है आपके screens पर an inspecting officer shall have the right to inspect broadcasting networks and services no prior permission or intimation shall be required to excise the rights of the inspecting officer to carry out inspection यानि मेरे घर में कोई भी व्यक्ती घुश सकता है inspection कर सकता है उसे पहले से किसी भी इजाज़त की जरूरत नहीं होगी ना अदालत की ना किसी और की और सबसे बड़ी बात जैसा कि यहां लिखा हुआ है he may seize the equipment of such broadcasting network और broadcasting services इसका मतलब क्या हुआ ये लोग मेरे camera मेरे phone मेरे laptop को seize भी कर सकते हैं उसे जप भी कर सकते हैं और जैसा कि दोस्तों में फर्मान बता रहा है हम पर penalty भी लगाई जा सकती है हमें जेल में भी डाला जा सकता है देखे इसमें क्या क्या लिखा हुआ है subject to section 33 the central government may in accordance with the provisions of section 28 issue an order requiring the broadcaster or the broadcasting network operator to comply with one or more of the following measures to delete or modify the program requiring to comply to an advisory or censure or warning issued बाकाइदा दोस्तों आप जे सकते हैं ABCDEF फर्मान जारी किया गया है कि सरकार अपनी तरफ से फर्मान जारी करेगा और आपको मानना पड़ेगा देखे इसलिए मैं कह रहा हूँ ये digital bulldozer है और उसके अलावा कुछ नहीं सरकार बहुमत से दूर रह गई है उसे लगता है कि गोदी मीडिया उसकी खुलाम है गोदी मीडिया भढ़काओ कारकरम करते रहता है उसे इस बात का दुक है कि आखिर अभिसार शर्मा हिंदू मुसलिम क्यों नहीं करता हिंदू और मुसल्मानों में बटवारा पैदा करने वाली खबरें क्यों नहीं करता है अगर अभिसार शर्मा भी ये सब करने लगें तो इन्हें कोई आपत्ती नहीं होने वाली है ये हकीकत है और इसके इलावा कुछ नहीं दोस्तों मैं आपको बतला दूँ इस मुद्दे पर राजनीतिक दल भी सक्री हो गए है टीमसी नेता डेरिक ओब्राइम का बयान जिसमें हो कह रहे हैं ये उन पर हमला है ऐसा पवन खेरा बता रहे हैं अभी कुछ देर पहले मैंने आपको बताया कि इंटेनेट में आजादी के मुद्दे पर काम कर रहे है अपार गुप्ता से मैं आपको बाचीत सुनवाऊंगा मैंने उनके सामने मुद्दे रखे हैं दोस्तों पहला मुद्दा और मैं चाहूंगा कि आप उनका जवाब सुनें पहला मुद्दा ये कि आखिर इस गुप्त तरीके से ये ड्राफ्ट बिल क्यों सर्कुलेट किया जा रहा है ये जो मसाओदा है इतने गुप्त अंदाज में क्यों सर्कुलेट किया जा रहा है इतनी सीक्रिसी क्यूं? सुनिया पार क्या कह रहे हैं? हैं और अभी एक रिसेंट रिपोर्ट जुलाए में आई है हिंदुस्तान टाइम्स की कि एक गुप्त तरीके से यह कुछ सिलेक्ट स्टेक होल्डर्स को दिया गया है और इन में ऐसे प्रवधान हैं जिनसे रेगुलेशन होईगी सोशल मीडिया की इंफ्लूएंसर्स की इसमें प्रवधान है वो उनकी भी हमें किसी तरीके से कोई नॉलेज हो जिससे हम सरकार को फीडबैक भेज पाएं एक और चीज में इससे जोड़ना चाहूंगा कि डिजिटल न्यूज ब्रॉड्कास्टर्स पर जो जो यह कानून लगने वाला है डिजिटल न्यूज ब्र जो जनलिस को रेप्रेजेंट करती हैं पत्रकारों को रेप्रेजेंट करती हैं और पब्लिशिंग हाउसिस को रेप्रेजेंट करती हैं उन्होंने स्पेसिविक रेप्रेजेंटेशने भेजी हैं मिनिस्ट्री ओफ इन्फोमेशन ब्रॉड्कास्टिंग को कि हमें भी एक अ कर शुका हूँ इसे आपार गुपता कैसे देखते हैं ब्रॉड कास्टिंग बिल के द्वारा सारे डिजिटल न्यूज ब्रॉड कास्टर जो हैं और कॉंटेंट क्रीटर जो हैं उन्हें सरकार के साथ जाके एक रेजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी और अभी जो ड्राफ्ट लीक हुआ है उसके अंदर ये सही तरीके से सपश्ट नहीं किया गया है कि ये रेजिस्ट्रेशन में उन्हें क्या-क्या बताना पड़ेगा सरकार को कितनी बारी रिजिस्टर करना पड़ेगा पर उससे दो संधी होएगी क्योंकि प्रोग्रायम कोट में एक सपश्ट तरीके से ये नहीं बताया गया है कि क्या कानूनी और गयर कानूनी है तो मतलब सरकार अपने मन से बता पाएगी कि क्या इंटरनेट पे चलना चाहिए और नहीं चलना चाहिए और अगर किसी डिजिटल न्यूस या content creator ऐसा कुछ टिटपनी डालता है या उसका कुछ criticism डालता है सरकार का तो सरकार उस पे censorship कर सकती है मतलब वो news story वो video clip YouTube से निकाल सकती है ब्लॉक करवा सकती है दूसरी चीज इसमें ये भी हमें जाननी पड़ेगी कि ये कैसे किया जाएगा सबसे पहले registration तो ही पर सरकार इस इस Broadcasting Advisory Council में डालेगी और ए Broadcasting Advisory Council सरकार को सला देगी कि सरकार कैसे orders issue करे मतलब फिर भी Ministry of Information Broadcasting के जो मंतरी होएंगे इस Broadcasting Advisory Council में पहले अपने लोग डालेंगे वो बताएंगे कि आपको क्या-क्या करना चाहिए और फिर भी मंतरी अपने मन से कोई ना कोई चैनल कोई ना बंद करवा सकता है तो इससे हमारे सोचने जानने लिखने और इंटरनेट इस्तमाल करने पे एक बहुत बड़ा हमला है और एक बहुत बड़ा अनन है क्या अपार गुप्ता को लगता है कि यह मोधी 240 की असुरक्षा है उनकी इन सिक्योरिटी है यानि भाजपा को महस 240 कह रहे थे बहुमत से 32 सीटे दूर पिछली बार के मुकाबले 60 सीटे कम क्या ये उनकी असुरक्षा है सुनिया पार क्या कह रहे है अब सवाल उपता है कि ब्रॉड कास्टिंग बिल अभी क्यों लाया जा रहा है अभी अभी चुनाव खतम हुए नतीजे आये और सरकार एक कोलिशन गवर्मेंट 240 सीटों के साथ आई है और दो-तीन पार्टियां जोड़के वह भहुमत में अपना सरकार बना पाए हैं तो इसमें हमें ये समझना पड़ेगा कि पिछले 6-8 महीने में जो जादा तर नागरिक हैं जो भारतिये हैं वह अपना न्यूस कंटेंट मतलब अब day to day वह अगबार कम पड़ने लगे हैं और television news भी कम देखने लगे हैं वह YouTube और WhatsApp और Instagram से जादा तर जानते हैं कि सरकार हमारे ले क्या कर रही है पर सरकार से प्रश्न भी पूछने लगे हैं अलोचना भी उनकी होने लग गई है और इसके वज़े से सरकार को लग रहा है जैसे उसका एक कबजा बनावा था television news की उपर जिसमें उसके कोई भी मंतरी को या उसके किसी भी कार्य को एक ठोस तरीके से प्रश्न नहीं पूछा जाता था वो अब social media से जो पूछा जा रहा है उसमें वो एक पाबंदी लगाना चाह रही है और ये बिल के काफी broadcasting बिल के इससे काफी अगर आप provisions पड़ें इससे काफी साफ हो जाता है कि सरकार इसके लिए digital news broadcasters को तो इसकी regulation में लाई रही है independent content creators को भी मतलब जैसे अभिसार रवीश जी ये दुरुवराठी या छोटे-छोटे धिनके 15-20,000 भी हो या जो कोई news से भी नहीं तालूक रखें जो म कारोबार कर रहे हैं या एसी सही करवाने का कारोबार कर रहे हैं पर वो भी कई ना कई कुछ ना कुछ अगर सरकार के बारे में बोल दे वो भी इस बिल के दायरे में आ रहे हैं तो this is why I have called this a license राज ये internet का एक license राज मना रही है broadcasting बिल के तो ये थे आपार गुपता दोस्त होती है मैं आपको बता दूँ आजाद भारत के इतियास में कई चुनौती आई हैं पत्रकारों पर ये जो चुनौती ब्रॉटकास बिल के जरिये सामने आ रही है ये कहीं ज्यादा गंभीर है सभी राजनीतिक दलों को गंभीर होना पड़ेगा आप जो हमारे दर्शक हैं अपनी आवाज बुलंद करनी पड़ेगी सरकार पर दबाव डालना पड़ेगा कि किसी भी कीमत पर ये बिल नहीं आना चाहिए मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोग भी अपनी आवाज बुलंद करेंगे अभिसार शर्मा को दीजे अजासत नमस्कार हुआ है